आप लोगों ने सुना ही होगा कि एक कंप्यूटर का मतलब होता है एक CPU, एक MONITOR, है ना, या फिर हम एक लैपटॉप ले लेते हैं। मगर मैं आज आपको बताने वाला हूँ दो कंप्यूटर के बारे में, मतलब कि एक CPU और दो MONITOR, यानी कि आप उसको अपना दो कंप्यूटर बना सकते हो, अलग-अलग यूजर बना सकते हो। जैसे कि मेरे पास जो दो सिस्टम है वो एक मेरा सैम है और एक मेरे दोस्त रवि का है, तो हम दोनों एक ही CPU से चला रहे हैं। मैंने अपने पिछले वीडियो में मैंने लाइव गेमिंग करके और लाइव एडिटिंग करके भी मैंने दिखाया था। जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा सबसे पहले आप वो वीडियो देख लें, क्योंकि काफ़ी सारी जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, काफ़ी सारे डाउट्स वो उस वीडियो में भी काफ़ी सारे क्लियर हो जाने वाले हैं और जो बाकी के जो क्वेरी हैं वो आपकी इस वीडियो में क्लियर होने वाली है। अगर जो आप लोग कमेंट करते हैं, कोई क्वेरी होती है, मैं उस सडनली रिस्पॉन्स नहीं कर पाता हूँ, तो ऐसे में आप Telegram ग्रुप ज्वाइन करें और आराम से पूछ सकते हैं। क्या ये पॉसिबल है सही में कि क्या हम एक CPU से दो कंप्यूटर चला सकते हैं, क्या हम एक लैपटॉप से दो कंप्यूटर चला सकते हैं अलग-अलग? हाँ, ये पॉसिबल है। आप अलग-अलग कीबोर्ड, अलग-अलग माउस, मतलब वॉलपेपर भी सेट कर सकते हो अपने दोनों कंप्यूटर्स पे। आप दो कंप्यूटर ही नहीं, आप 10 से 12 कंप्यूटर चला सकते हैं। अगर आप कंप्यूटर की रुचि नहीं रखते हैं, ये नॉलेज बहुत कारगर साबित होने वाली है आपके लिए भी, क्योंकि किसी को इस चीज़ के बारे में बहुत कम ही मालूम है। ये छोटी-छोटी नॉलेज आपको कहीं ना कहीं आपका जेब खर्चा भी निकाल सकती है किसी को आइडिया देकर। जैसे कि मैं जब कंप्यूटर की शॉप पे जब मैं गया था तो उनको इस चीज़ के बारे में नहीं मालूम था और वो लोग हंस रहे थे कि नहीं, ऐसा पॉसिबल है ही नहीं कि हम एक CPU से हम दो कंप्यूटर चला सकें, मगर ये पॉसिबल है। आप 10 से 12 कंप्यूटर चला सकते हैं। तो इसके लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा और रिक्वेस्ट करूंगा मैं आप लोगों से कि आप इस वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि आप एक पॉइंट भी अगर स्किप करते हैं तो शायद हो सकता है काफ़ी बड़ी चीज़ को आप स्किप कर जाएँ। तो ये कैसे पॉसिबल है? या तो हार्डवेयर की वजह से पॉसिबल है या तो सॉफ्टवेयर की वजह से पॉसिबल है। एक हार्डवेयर में हमारे पास एक ऑप्शन मिलता है थिन क्लाइंट का। थिन क्लाइंट छोटा सा डब्बा होता है जो 3000 के आसपास का कॉस्ट पड़ता है, जिसमें कि आपको काफ़ी सारे लिमिटेशंस मिलती हैं और उस लिमिटेशंस में आप सिर्फ कुछ लिमिटेड काम कर पाओगे, जैसे कि वर्ड चलाना, एक्सेल चलाना, ये सब चीज़ें कर पाओगे, मगर हैवी टास्क नहीं कर पाओगे, जैसे गेमिंग करना, एडोब फोटोशॉप, प्रीमियर प्रो चीज़ें, ये सब आप उसमें नहीं कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं सॉफ्टवेयर में, जैसे कि VMware, वर्चुअल मशीन्स। हमें अपने CPU को हाफ हाफ डिवाइड करना होता है, यानी कि जो भी हमारी Specification है हमारे CPU की, रैम हो गया, अगर से हमारे पास एट जीबी का रैम है तो हमें चार चार जीबी हाफ हाफ करना पड़ेगा ताकि हम एक वर्चुअल मशीन जनरेट कर सकें और जिसमें हम एक सेकंड यूजर के लिए हम एक पीसी तैयार कर सकें। सॉफ्टवेयर में अब हम आते हैं वर्चुअल मशीन के बाद क्लाउड क्लाइंट सोल्यूशन। ये आपका ऑनलाइन एक वर्चुअल ही मशीन समझ लीजिए इसको, जिसमें कि आप हाई स्पीड इंटरनेट चाहिए होता है, जो कि आप किसी सुपर कंप्यूटर पे या फिर किसी बड़े कंप्यूटर पे आप ऑनलाइन आप यहाँ से रिमोट काम करते हो उनके क्लाउड सर्वर पे, जो कि आप वहाँ से बस अपना काम करने के बाद आप अपने डेटा को डाउनलोड कर सकते हो या एक्सपोर्ट कर सकते हो, जो कि इंटरनेट से कनेक्ट रहता है, जिसमें कि आपको थोड़ा बहुत लैग देखने को भी मिलता है और बहुत ज़्यादा आपको वो कॉस्ट इफेक्टिव भी पड़ता है। और एक थर्ड एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो बिल्कुल नया है, जिसको इंस्टॉल करने से ही मात्र आपका सारा काम हो जाएगा। और वो उसको ना इंटरनेट की ज़रूरत है और ना उसमें आपको हाफ हाफ असाइन करने की ज़रूरत है, ना आपको वर्चुअल मशीन बनाने की ज़रूरत है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ aster के बारे में। हमारे फॉरेन कंट्रीज़ में काफ़ी सारे स्कूल्स में इस चीज़ का इस्तेमाल किया जा रहा है। यार खुद सोचो यार, अगर जो आप पाँच कंप्यूटर खरीदने जाओगे अपने स्कूल के लिए, पाँच सीपीयू के लिए कम से कम नहीं भी तो आप अस्सी से एक लाख रुपया खर्च कर सकते हो, जिसमें कि आप अपने फोटोशॉप वगैरह चला सको। इतना कंपेटेबल कंप्यूटर लेने के लिए आप वही अस्सी से नब्बे हज़ार अगर ये सिर्फ एक सीपीयू में खर्च करते हो तो आप पाँच नहीं आठ कंप्यूटर चला सकते हो उसी अकेले सीपीयू से। बिल्कुल इजी है और ये बिल्कुल ऑफलाइन सॉफ्टवेयर है, यानी कि कोई भी क्लाउड क्लाइंट वर्चुअल मशीन नहीं है। ये aster के अंदर कैपेबिलिटी है कि ये दोबारा वर्क स्पेस तक चला सकता है, यानी कि बारह यूजर्स तक इसको चला सकते हैं। वो आपको मैं लास्ट में बताने वाला हूँ, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप आपको क्लियर होने के बाद ही आपको समझ में आएगा कि बारह वर्क स्पेस तभी कैसे चलेगा। Aster मैं यूज़ क्यों कर रहा हूँ? Aster यूज़ करने का मेरा कारण ये है कि मेरे पास जो मेरे पास अभी CPU है वो आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन का CPU है, जिसमें कि चार G B integrated graphic card है। Aster चलाना चाहते हो किसी भी पर्पज़ के लिए तो आपको मैं एक सलाह यही दूंगा कि आप कोई भी प्रोसेसर अगर आप लेते हैं तो प्रोसेसर आप लेटेस्ट लें, या ट्वेल्व जनरेशन का लें, या थर्टीन जनरेशन का लें, या फोर्टीन जनरेशन का लें, और प्लस इसमें आपका इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड जरूर हो। इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड बहुत ज़्यादा जरूरी है आपके लेटेस्ट प्रोसेसर में। और जो मेरा मदरबोर्ड है, इस मदरबोर्ड में चार आउटपुट है मेरा MONITOR के लिए, और प्लस मैंने ग्राफिक कार्ड लगा रखा है अपना बारह जी बी का, जिसमें कि दो डी पी और दो एच डी एम आई है, जिसमें कि मेरे पास ऑप्शन पूरा का पूरा मिल रहा है कि मैं आठ वर्क स्पेस चला सकता हूँ सिर्फ मैं अपने अकेले CPU से। मेरे को थोड़ा सा हैवी टास्क करना होता है, थ्री डी डिजाइन का काम हो गया, ऑटो कैड हो गया, या एडिटिंग का काम हो गया, गेमिंग करना है, तो इसलिए मैं सिर्फ दो वर्क स्पेस चलाता हूँ। तो ये दोनों काम एक साथ ईजिली हो पाता है। Aster software में कैसे आप सेकंड वर्क स्पेस को आप कैसे असाइन कर सकते हैं, और ये एग्जांपल देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि बारह वर्क स्पेस तक आप कैसे हर एक चीज़ को असाइन कर सकते हैं।
देखिए, aster जब आप डाउनलोड कर लेते हैं तो उसको जब आप इंस्टॉल करते हैं तो इंस्टॉल कर लेने के बाद उसको आप लॉन्च ना करें, ठीक है। लॉन्च करने से पहले एक छोटी सी सेटिंग है, आप उसको ज़रूर कर लें। हमने क्या करना है, सेटिंग में जाकर पहले हमने अपने ना दोनों सेटअप को, ये जैसे कि अभी मेरे पास आप देख रहे हैं कि दूसरा डिस्प्ले है मेरा, एक यहाँ पे जो डिस्प्ले है, तो अभी हम इनकी सेटिंग ये कर लेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें बस एक्सटेंड डिस्प्ले करना है। तो आप इसको पहले एक्सटेंड करें, ये एक्सटेंड रहना चाहिए हमेशा, बस ये करना है। ये करने के बाद अब हम aster को ना लॉन्च करेंगे। तो जैसे कि मैंने <clears throat> दो वर्क स्पेस का लाइसेंस लिया हुआ है, वन और टू। वन वर्क स्पेस है और जो दूसरे वाला है ये मेरा टू वर्क स्पेस है। एडिट नेम कर सकते हैं, अपना नाम दे सकता हूँ के के, और जो सेकंड वाला वर्क स्पेस है वो मेरे रवि भाई का है, तो मैं उनका नाम दे सकता हूँ। <clears throat> जब सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया तो आपको कुछ इस तरह से दिखा है ना, मगर आपको ऐसा नहीं दिखेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे कि अभी आप देख रहे हो ये कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा आपको। ये सारा एक तरफ होगा, एक तरफ से होगा, ये ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा। यहाँ पे रवि खाली है बिल्कुल भी, ठीक है। ये इस सेकंड वर्क स्पेस रेड दिखा रहा है और यहाँ पे खाली है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे वर्क स्पेस टू करने के लिए इस MONITOR को अब मुझे यहाँ ड्रैग करना पड़ेगा सेकंड वर्क स्पेस में। तो इसको मैं ड्रैग करूंगा। MONITOR कैसे आइडेंटिफाई कर पाओगे, तो आप MONITOR के जो आपको एक ब्रांड नेम है उसे भी आइडेंटिफाई कर पाओगे। और 1.2 लिखा हुआ है, मैं इस पर कर्सर लेके जाऊंगा, ठीक है, या फिर इसको मैं पकड़ूंगा तो वहां पे 1.2 हाईलाइट हो जाएगा। अब मैं इसको 1.1 पकड़ता हूँ तो मेरा ऑटोमेटिक यहाँ पे आइडेंटिफाई कर रहा है कि हाँ ये मेरा डिस्प्ले जो है ये 1.1। उसके बाद हम माउस और KEYBOARD कैसे असाइन करते हैं। रवि भाई आप KEYBOARD का कोई भी की दबाओ, रवि भाई एक की दबा रहे हैं बार बार, और वो की हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि वो क्या है, वो यानी कि ये KEYBOARD है वो, रुक जाओ, वो ये KEYBOARD है। अब रवि भाई आप वो थोड़ा माउस को करना, अब रवि भाई माउस जब चला रहे हैं तो यहाँ पे एक माउस चल रहा है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एक ही माउस यहाँ पे चल पा रहा है, तो इसका मतलब ये है वो जो सेकंड वर्क सेकंड हम सिस्टम को देना चाहते हैं। उसके बाद रवि भाई के लिए हमने हेडसेट भी है, तो रवि भाई को अब हेडसेट कैसे आइडेंटिफाई करना है, इसमें एक टन टन की आवाज आती है, जैसे कि मैं यहाँ पे इसमें है तो ये तो नहीं है, ये हो सकता है। आवाज आ रही है?
हाँ, आ रही है।
ये चीज था मैंने जो ड्रैग करके इधर रखा, इसको अगर मैं टच करूंगा तो इसमें से, इसमें से आवाज आ रही है, शायद सुनाई दे रहा होगा। तो ये हमने असाइन कर दिया। उसके बाद से हम कुछ और भी असाइन कर सकते हैं, जैसे कि हमारे MONITOR का स्पीकर साउंड, हमारे MONITOR में एक जो नीचे स्पीकर लगे हुए हैं वो भी हम असाइन कर सकते हैं। हमें यहाँ से आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि वो कौन सा साउंड है। Complaint control device, workspace one, emo Nvidia high definition audio, ये मेरे उसी डेस्कटॉप का है, ये हमने इधर असाइन कर दिया। मतलब जो हमारे उधर का है, ये बेनक्यू मेरा ये वाला है, ये स्टेरियो मिक्स किसका है, ये जैसे कि हम हेडफोन का हम सेपरेट सेपरेट माइक भी अलग कर सकते हैं। तो जो रवि भाई का है वहाँ से हम आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं, जो रवि भाई इस माइक से बोलेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये है रियल टेक आर ऑडियो, जो मैंने इसको यहाँ असाइन कर दिया, जो मैंने इसको यहाँ असाइन कर दिया। इस तरह से असाइन करने के बाद हम एक बार फिर से कंफर्म कर लेते हैं मेरा KEYBOARD काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। हाँ, KEYBOARD काम कर रहा है, ये हमारा माउस काम कर रहा है, हमारा माइक भी काम कर रहा है, जो मैं बोल रहा हूँ माइक भी बोल रहा है। तो सेकंड वर्क स्पेस मेरा तैयार है और हेडफोन भी हमने चेक कर लिया। तो इतना करने के बाद हम इसको सीधा क्या करते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करना आपको, ये अप्लाई करना है, बस आसान है। अप्लाई कर दिया हमने, असाइन कर दिया। और यहाँ भी एक नोटिफिकेशन आ रहा है हमें, पॉपअप है, तो ये आपको बता रहा है कि अप्लाई तो आपने कर दिया, अप्लाई करने के बाद अब आप aster को चलाना पड़ेगा। अब आप, आप यहाँ से क्या करोगे, एनेबल aster करोगे। मैं करके दिखाता हूँ, मगर एक बार जैसे कुछ लोगों का सवाल ये है कि मेरे पास दो है तो क्या हम तीसरा भी कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है नो लाइसेंस। तो ऐसे में क्या है कि आपको लाइसेंस एक्स्ट्रा और खरीदना पड़ेगा। मेरे, मैंने जैसे कि दो वर्क स्पेस का लाइसेंस खरीदा है, तो अगर मैं मानता हूँ कि मेरे को बारह वर्क स्पेस चलाना है, तो मेरे पास अभी आठ का ऑप्शन है, तो छः और चलाना है मेरे को, तो मुझे वर्क स्पेस सिक्स खरीदना पड़ेगा। उसका लाइसेंस मुझे यहाँ, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे डालूंगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर में हम यहाँ पे बस हम क्या करेंगे, उस एक्टिवेशन आईडी को हम यहाँ पे डाल देंगे। जैसे हम यहाँ पे डालेंगे और एक्टिवेट करेंगे, नो लाइसेंस दिखा रहा है, यहाँ पे छह वर्क स्पेस और खुल जाएगा, जो कि टोटल मेरा हो जाएगा एट वर्क स्पेस। तो ये ऐसे एक्सटेंड होता है, आप बारह वर्क स्पेस तक चला सकते हो। एक एक चीज को आप ऐसे ऐसे असाइन कर सकते हो। अब आप सोचते हो कि कोई एक डिवाइस है मेरे पास, जैसे कि ये वेबकैम है, ये कॉमन है दोनों के लिए। मैंने तो जब ये कॉमन है ये वेबकैम, तो मैं ऐसे में क्या होता है, जैसे रवि भाई को कभी Whatsapp पे वीडियो कॉल करना होता है या गूगल मीट पे करना होता है, और मेरे को भी कभी कभी करना होता है, तो मैं क्या करता हूँ, इसको कॉमन में रखा हूँ। कॉमन मतलब यहाँ पे है, जैसे जैसे कि यहाँ पे शेयर्ड डिवाइस लिखा हुआ है, शेयर्ड डिवाइस। तो ये शेयर्ड डिवाइस क्या है, जितने वर्क स्पेस होंगे ये उनके साथ शेयरेबल होगा। एक बार में आप किसी एक ही वर्क स्पेस में आप एक शेयरेबल डिवाइस को आप यूज कर पाओगे। कुछ ज्यादा फालतू के यहाँ के स्लॉट्स को, ये शेयरेबल चीजों को ज्यादा छेड़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत ज्यादा आप कंफ्यूज हो जाओगे। ये सारा सेटिंग करने के बाद, सब कुछ सेट करने के बाद हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, एनेबल aster. जैसे हम एनेबल करेंगे वैसे ये एक पॉपअप देता है, ये सिस्टम रिबूट के लिए मांग रहा है, परमिशन मांग रहा है, तो हम इसको येस कर देंगे। जैसे मेरा अभी ये पीसी स्टार्ट हो चुका है, मेरा सैम का प्रोफाइल सबसे पहले लोड ले रहा है। तो अब इसमें ऐसा होगा कि अभी जैसे ये खुल जाएगा, क्योंकि एक तरफ से ये मेन कंप्यूटर मान के चलिए मेरा, मतलब मैंने अपना एक मेन पीसी बनाया। अब ये ब्लिंक करेगा, थोड़ा सा ब्लिंक करेगा, वहां पर भी एक्टिवेट हो जाएगा। देखिए वहां पर aster का आ गया कि वो अब अलग हो चुका है, अब ये अलग हो चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम आराम से हम सेपरेट सेपरेट चला सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं एंटर दबाया तो रवि की प्रोफाइल है। यहाँ पे मेरे पास कुछ तीन चार प्रोफाइल्स हैं। तो जैसे ये रवि का भाई का है तो मैं यहाँ पे चला सकता हूँ। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे सब कुछ सेपरेट सेपरेट अब काम कर रहा है। आप देख पा रहे हो कि मैं यहाँ पे अलग वॉलपेपर चल रहा है मेरा, रवि भाई का अलग है, फैमटन एक्स इनके चैनल है, सब्सक्राइब कर लेना। आने वाले समय में इसको काम, काम करने वाले अच्छा खासा। ये अब सेपरेट चल रहा है, यहाँ पे सेपरेट Whatsapp भी है इनका, ठीक है। और आप देख पा रहे हो ये भी सेपरेट चल रहा है मेरा, यहाँ पे मेरा चल रहा है अपना, ये मेरा वर्क स्पेस चल रहा है अलग। अब ये दोनों अलग अलग है, मैं यहाँ से अब उधर नहीं जा सकता हूँ, अब ये मेरा एक्टिवेट हो चुका है। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आप Telegram ज्वाइन कर लीजिए, आप आसानी से पूछ सकते हैं वहाँ Telegram में।
बारह वर्क स्पेस तक जा रहे हो, चार मेरे ग्राफिक कार्ड में है, चार मेरे मदरबोर्ड में है, तो मुझे एक ग्राफिक कार्ड और लगाना पड़ेगा जिसमें चार पोर्ट और हो। तो मतलब कि मदरबोर्ड में सपोर्टेड भी होना चाहिए कि दो ग्राफिक कार्ड सपोर्ट करे मेरे मदरबोर्ड में। तो इस चीज़ का आप भी ध्यान रखें, मदरबोर्ड है वो दो ग्राफिक कार्ड सपोर्ट करे एटलीस्ट आपका बारह वर्क स्पेस चल सके ओवरऑल आउटपुट करके, ठीक है।
भाई अगर लाइसेंस की खरीदने वाले हो ना तो हमारे लिंक से ही खरीदना, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है। हमारी मेहनत का फल हमें ही मिलना चाहिए, ठीक है। बाकी थैंक यू. चलो वीडियो कंप्लीट कर दो यार, पूरा देखो आप।
हार्डवेयर और Specification के बारे में अगर आप जानना चाहते हो बहुत ज़्यादा डिटेल में, मैं हर चीज़ में बताऊंगा, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, बस आप कमेंट करके बताओ अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है। अदरवाइज आप T S techie dot in पे जाएंगे तो वहाँ पे मैंने मैंने सब कुछ समझा रखा है, नीचे मैंने लिंक दे दिया है। आप अपने जो कंप्यूटर वाले जो आपके भैया हैं, आप उन लोगों से अच्छे से सलाह करें, तब आपका सिस्टम है आप बिल्ड करवाएं। बस आपको अपने बजट के हिसाब से वहाँ पर देखना है ताकि आप समझ सको। हाँ, कुछ लोगों के कमेंट्स थे कि दो वर्क स्पेस है और मैं गेमिंग करना चाहता हूँ, लाइव गेमिंग करना चाहता हूँ, तो क्या मल्टीप्लेयर कर पाएंगे और सेम अकाउंट से और सेम आईडी से? तो मैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि देखो, जैसे कि मैं स्टीम पे गेम्स खेलता हूँ, हमने ये ट्रायल करके देखा था कि हम एक ही आईडी से और एक ही गेम को हम एक ही बार खेल सकते हैं किसी एक पीसी में, हम दो पीसी में नहीं चला सकते हैं। अगर ऑफलाइन गेम है जो कि हम क्रैक या फिर अलग से सेटअप लेके हम डाउनलोड करते हैं तो वो आपका अलग अलग रन कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपके पास दो स्टीम की आईडी है मान के चलिए, और दोनों स्टीम में अपनी अपनी गेम परचेज की हुई है और दोनों सेम गेम है, आप वो चला सकते हो। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना कि आपका सिस्टम जो है कैपेबल होना चाहिए उस गेम रन करने के लिए। Aster जब आप इंस्टॉल करते हो तो क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं, पिछली वीडियो में भी बताया था कि भाई सबसे पहले बहुत सारी प्रॉब्लम होंगे जब आप क्रैक इंस्टॉल कर लोगे। तो क्रैक के पीछे मत भागना, क्योंकि मैं सबसे पहले जब इस सॉफ्टवेयर के बारे में जब जाना मैं तो सबसे पहले मैं क्रैक के पीछे भागा था। क्रैक इंस्टॉल मत करना, बाकी आप मानोगे नहीं मुझे पता है, आप फिर भी जाके क्रैक इंस्टॉल करोगे, जाके करके देख लेना। और क्रैक इंस्टॉल करने के बाद सबसे पहले आपका जब दिमाग ख़राब होगा कि ये काम कैसे करेगा, ये काम नहीं कर रहा है, आप ये कहोगे कि यार जब क्रैक काम नहीं कर रहा है तो ओरिजिनल सॉफ्टवेयर कैसे काम करेगा। भाई ओरिजिनल सॉफ्टवेयर क्रैक से ज़्यादा आसान है, इस चीज़ का ध्यान रखना। आईपी एड्रेस मतलब इंटरनेट चलाने में नहीं, इंटरनेट चलेगा आपका, सब में चलेगा। जो फेस करता हूँ वो ये है, वर्क स्पेस वन जो मेरा मेन कंप्यूटर है और जो वर्क स्पेस टू है, दोनों में जब Whatsapp चलते हैं वो Whatsapp दोनों डिफरेंट डिफरेंट है कि दोनों में से कोई एक ही Whatsapp चल रहा होता है। तो इस चीज़ देखने के बाद इसको आप सोल्व आउट कैसे किया जाए, जब इंटरनेट आपका क्रोम पे अच्छा चल रहा है, आपका यूट्यूब वीडियो अच्छे चल रहे हैं, मगर Whatsapp नहीं चलता है, वो थोड़ा सा प्रॉब्लम देता है। अगर ऐसा आपके साथ भी हो रहा है तो आपको क्या करना होगा, स्टैटिक आईपी एड्रेस आपको बनाना पड़ेगा और अलग अलग हर डिवाइस में असाइन करना पड़ेगा स्टैटिक आईपी एड्रेस। वो ऐसा नहीं है कि आप हर कंप्यूटर पे जाके तब आप बनाओगे तब करोगे, नहीं नहीं, जहाँ से आप Aster को लॉन्च करते हैं और डिसेबल करते हैं, Aster के सॉफ्टवेयर में ही आप हर एक वर्क प्लेसेस को आप असाइन कर सकते हो स्टैटिक आईपी एड्रेस। अब स्टैटिक आईपी एड्रेस जिसको नहीं पता है, आप यूट्यूब पे वीडियोस ढूंढोगे काफ़ी ज़्यादा पता लग जाएगा। बाकी आप मेरे को बताना, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा।
और कुछ आपको लगता है कि और क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है तो आप कमेंट करके बताओ। मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा, शायद आपको मालूम हो तो आप बताओ ज़रूर, और मैं जानना भी चाहूँगा कि आपके दिमाग में ऐसा कौन सा भूचाल चल रहा है जो कि हाँ ये नहीं हो सकता भाई aster में। हम वो भी ट्राई करके देख लेंगे क्योंकि हम लोग यूज़ कर रहे हैं। हमने लाइसेंस खरीदा हुआ है aster का, जो कि हमने एक साल के लिए खरीदा है, एनुअल प्लान खरीदा हुआ है हमने। आपको दो कंप्यूटर चलाने के लिए आपको कोई भी Specification की ज़रूरत नहीं है। जो आपका कंप्यूटर है बस हैंग नहीं होना चाहिए, जब आप उसको खुद को चलाते हो फास्ट चलना चाहिए, वो आपका दो कंप्यूटर आराम से चला देगा। आप बस 14 डेज़ के अंदर आप अच्छे से उसको चलाओ जितना चला सकते हो। 14 डेज़ का जब ट्रायल एंड होता है तो आपको ऑटोमेटिकली पता लग जाएगा कि आप कितना फैमिलियर हो चुके हो, कितना नहीं हुए, आपको aster लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, आपको पता लग जाएगा। अब ऐसे में मैं आपको बता देता हूँ जिनको 12 वर्क स्पेस चलाना है, aster के पास सिर्फ तीन सॉफ्टवेयर हैं, टू, थ्री और सिक्स। तो ऐसे में आपको बारह वर्क स्पेस अगर चलाना है, आप जो सिक्स वर्क स्पेस है आपको उसके दो लाइसेंस खरीदने पड़ेंगे और दोनों लाइसेंस आपको वन बाय वन करके आपको उसमें जाके एक्टिवेट कर देना है। आपको ट्वेल्व वर्क स्पेस वहाँ पे ऑटोमेटिक अनलॉक हो जाएगा। एक और मैं आपको बात बता देता हूँ, यहाँ पे aster वर्क स्पेस वन भी प्रोवाइड कर रहा है, मगर वो लाइफ टाइम के लिए नहीं देता है, वो सिर्फ एनुअल चार्ज करता है उसके लिए, जो कि आपका इंडियन करेंसी में नौ सौ रुपये के आसपास है। उसका ऑफिशियल पेज का लिंक मैंने अपने टी एस टेकी से साइट पे दिया हुआ है, मैंने डायरेक्ट पेज दिया हुआ है, आप जाके आराम से उस पर रिडायरेक्ट करो और हर चीज़ को एनालाइज करो। कुछ नहीं समझ में आता है फिर से मैसेज करो या कमेंट करो या Telegram में मेरे को बताओ, मैं हूँ वहाँ पे आपके लिए। कंफ्यूज मत होना यार, जो वर्क स्पेस वन के बारे में बताया कि अभी एक मैं चला रहा हूँ यहाँ पे और मैं एक वर्क स्पेस वन खरीद लेता हूँ तो मेरा एक भाई और बहन चलाने लगेगा। नहीं यार, ऐसा मत करना। वो वर्क स्पेस वन का मतलब हो गया कि आप एक ही वर्क स्पेस चलेगा। जैसे मान के चलो सेवन यूजर चाहिए है ना, तो सेवन यूजर कैसे आप यूज करोगे? सिक्स वर्क स्पेस ले लो, उसके बाद से वर्क स्पेस वन का एनुअल ले लो, तो वो आपका सिक्स प्लस वन यूजर हो जाएगा। Six plus one seven work space हो गया, यानी कि सेवन वर्क स्पेस मतलब सात लोग आप उसको आराम से चला सकते हो, सात MONITOR लग जाएंगे आराम से। मगर वो जो वन वर्क स्पेस है वो एनुअली रहता है, वो लाइफ टाइम के लिए नहीं है। देखो भाई, जाहिर सी बात है aster आपका बिजली भी बचा रहा है, आपका हार्डवेयर का पैसा भी बचा रहा है, ठीक है। एक तो भाई जगह भी बचा रहा है आपके घर का, है ना, मेंटेनेंस कॉस्ट बचा रहा है आपका। यार आपका एक बार का खर्चा होगा बहुत, मगर आपका चीज़ भी बहुत स्ट्रांग बनेगा, कैपेबिलिटी बहुत स्ट्रांग बनेगी। ऐसा नहीं है जितना वर्क स्पेस डालोगे, मतलब जितना यूजर्स डालोगे, जितने बंदे चलाएंगे उसमें आधा आधा बढ़ जाएगा। नहीं यार, जिसको जितना लगता है उसको कंज्यूम होता है, उसके बाद से वापस रेस्ट। और इस वीडियो को उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिसको ये वीडियो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो लोग अपना एक बजट कंप्यूटर क्लास स्टार्ट करना चाहते हैं, अपने स्कूल में मतलब एक कंप्यूटर सिस्टम ला के रखना चाहते हैं, बच्चों को फैसिलिटी देना चाहते हैं, गांव में एक कंप्यूटर क्लास खोलना चाहते हैं, बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, मतलब सिस्टम की कमी की वजह से वो बच्चों को नहीं शिक्षा दे पा रहे, एजुकेशन नहीं दे रहे कंप्यूटर की वजह से, ये वीडियो उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मैं आपको हर चीज़ गाइड करने के लिए तैयार हूँ।
थक गए होगे, बोर हो गए होगे वीडियो देखते देखते। अब हम बात करते हैं रिवॉर्ड के बारे में। अब आपको रिवॉर्ड कैसे चाहिए? गिव अवे चाहिए, जाओ जल्दी से Telegram में फॉर्म पड़ा है, उस फॉर्म को फिल कर देना, पिन करके मैंने रखा हुआ है। और दूसरा उसमें चैट ग्रुप है, उसको ज्वाइन कर लो। अगर आप Telegram ज्वाइन नहीं कर सकते हो तो मेरे T S techie dot in पे जाओ, मैंने नीचे लिंक दे दिया है, वहाँ पे टॉप सब्सक्राइबर वाले सेक्शन में वहाँ पर भी आपको फॉर्म मिल जाएगा, उसको फिल कर दो। बस क्या कुछ नहीं है भाई, उसमें जो जो सवाल मैंने पूछे, क्वेश्चन पूछे, उनको आप फिल करो और गिव अवे के लिए आप रजिस्टर्ड हो जाओ। और ये गिव अवे सिर्फ इंडिया वालों के लिए है।
ज्वाइन कर जाइए बहुत जल्दी से जल्दी Telegram में। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।